हाय दोस्तों, मैं Yuvraj Katare और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Shriram Garage. ये देखिए, ये Mahindra Arthmastar मशीन है। इसके दोनों ही रैम लीकेज हो चुके हैं। ये देखिए, दोनों रैम इतने लीकेज हो चुके हैं कि इसमें से बहुत ज़्यादा ऑयल गिर रहा है। तो आज हम ये दोनों रैम खोलने वाले हैं और इसका सील पूरा डालने वाले हैं। ये देखिए, हमने इसका यहाँ से लॉक निकाल लिया है और ये एक सिम्स लगी हुई रहती है लॉक के आगे, वो भी निकाल लिए। ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा लीकेज हो चुके थे दोनों रैम, आपको दिख रहा होगा। ये देखिए, पूरा आर्म भीगा हुआ है ऑयल से। ये देखिए, ये बंद में ही ऐसा टपक रहा है, इतना इसका सील पूरा ख़राब हो चुका है, बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। तो अभी बने रहिए हमारे साथ, पूरा खोल फिटिंग आपको बताएंगे कैसे सील डालना है, क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे इसका लॉक लगा हुआ रहता है ताकि चेकनट खुले नहीं, तो वो लॉक पहले निकाल लेना है। उसके बाद में ऐसा थोड़ा ठोक सकते हैं। उसके बाद ये पाइप रेंच से, ये देखिए ज़रा ज़्यादा टाइट था तो हमने इसको थोड़ा थोड़ा चिन्नी से ठोका, उसके बाद में पाइप रेंच से खोला है। ये देखिए, इस तरह से यहाँ से ये चेकनट खोल सकते हैं। दोनों चेकनट लूज कर लेना है पहले, तो हमने दोनों ही लूज कर लिया है। उसके बाद ये पिन निकाल लेना है। ये देखिए, ये पीछे का पाइप दोनों खोल के पीछे का पिन निकाल लेना है। ये देखिए, ऐसे दोनों ये बुश आते हैं उसमें। ये देखिए, अभी इसका फिर अभी हम ऑयल निकाल लेंगे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा जाम है, अंदर जा नहीं रहा है, टाइट है थोड़ा, सील ख़राब हुआ है लेकिन फिर भी टाइट है। ये देखिए, थोड़ा हथौड़ी से भी मार के देखा हमने, लेकिन ये जा नहीं रहा है। अभी इसको पलटी कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसको उठाया है फिर भी नहीं जा रहा है अंदर, तो हम इसको पूरा पलटी करके नीचे ले लेंगे, तो नीचे से ताकत अच्छे से लगा सकते हैं उसको। ये देखिए, इसको हम पलटी कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से भी देखिए, आराम से ऐसा करते वक्त थोड़ा सावधानी बरतनी है, आसानी से इसको धीरे धीरे नीचे लेना है। ये देखिए, इस तरह से ये आसानी से आ जाता है। ये देखिए, अभी इसको दबा के ऑयल निकाल लेंगे इसका। ये देखिए, ये ऑयल इसका निकल रहा है, ऐसे दबा के इसका ऑयल निकाल लेंगे। ये देखिए, ये पूरा दब चुका है। ये देखिए, पूरा ऑयल निकल चुका है। उसके बाद में ये आगे से हमने पहले ही ऊपर ही लूज कर लिया था इसको, तो ऐसा पाइप रेंच से पकड़ के इसको पीछे से घुमा के इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ऐसे निकालते वक्त बाल्टी पकड़ना है, क्या कि थोड़ा बहुत ऑयल उसमें रहता ही है तो वो निकल जाएगा। उसके बाद ये देखिए, यहाँ पे पीछे का नट चेक नट खोल लेंगे। इसको छियालीस की गोटी बैठती है, अगर आपके पास गोटी नहीं है तो इसको पाइप रेंच की मदद से भी खोल सकते हैं। ये देखिए, इसको ये खुल गया है, ढीला हो गया है। अभी इसको निकाल लेंगे बाहर। ये देखिए, ये पूरा खुल चुका है।
ये देखिए नट निकल चुका है। ये देखिए इसका ये पिस्टन थोड़ा टाइट ही था तो इसको हमने थोड़ा ठोक के निकाला है। लेकिन याद रखना है कभी भी कि जब हम इसको ठोकते हैं तो रॉड पे फटका नहीं लगना चाहिए, ये याद रखना है। ये देखिए ये इजी जा रहा है तो ये ऊपर से ही हमने इसका ऑयल निकाल लिया है। ये दूसरी तरफ का है। ये देखिए ये इजी चला गया, उधर का ज़्यादा टाइट था इसीलिए वो जा नहीं रहा था। ये देखिए ये एकदम इजी चला गया। ये देखिए इसको अकेले ने पलटी कर लिया रैम को। ये देखिए ये, ये बहुत टाइम बचाता है। यहाँ से पीछे से अगर खोल लेते हैं तो आगे से खोल के दोबारा कहीं पकड़ने की ज़रूरत नहीं रहती, आगे से अटका हुआ रहता है। इस तरह से पकड़ के इसको खोल सकते हैं। ये देखिए दोनों ही लीकेज थे इसलिए हमने दोनों को एक साथ खोला है। तो इसको भी खोल लेंगे। ये देखिए इसका भी चेकनट दोनों खोल के इसको भी निकाल लेंगे। ये देखिए चेकनट निकल चुका है। ये देखिए अभी ये, ये हाथों से आ गया, उसको हमने ठोकना पड़ा था, ये इजी आ गया हाथों से। अभी ये सील बदल लेंगे। ये देखिए ये बेल्ट पूरा किट नए किट में पूरा सब ये नया ही आता है तो पूरा हमें ये नया डालना ही है। ये देखिए पीछे का भी मेन सील निकाल लेंगे, इसके अंदर एक ओरिंग आती है वो भी निकाल लेंगे। और इसमें ये देखिए यहाँ पे अंदर एक छोटी ओरिंग आती है उसको भी निकाल लेना है। अभी हम ये डस्ट सील निकाल लेंगे पहले। ये देखिए ऊपर इसको नरम वाला डस्ट सील है तो इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से ऐसा ठोक के निकाल सकते हैं। ये भी मेन सील निकाल लेंगे, इसमें भी ऐसा स्क्रू ड्राइवर को थोड़ा ठोक के दबा के उसमें उसको निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से निकाल सकते हैं। निकालते वक्त स्क्रू ड्राइवर को मार के ये सील को निकालना रहता है, स्क्रू ड्राइवर से निकाल सकते हैं, लेकिन बिठाते वक्त स्क्रू ड्राइवर यूज नहीं करना है। ये देखिए यहाँ पे और एक ओरिंग आती है, ये ओरिंग भी निकाल लेना है। उसके बाद इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है क्योंकि उसमें थोड़ा बहुत तो कचरा रहता ही है। और ये देखिए इसका पार्ट नंबर यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ रहता है। अगर आपको सील पहले से लानी है तो अगर आप ये जो P eighty eight thirty two जो नंबर आपको दिख रहा है इस नंबर से भी आपको सील मिल जाता है, ये पार्ट नंबर रहता है इसका। उसके बाद ये देखिए ये सील को ऐसा, मेन सील को ऐसा बिठाना है, हाथों से दबा के ही बिठाना है, बिठाते वक्त स्क्रू ड्राइवर यूज नहीं करना है। ये देखिए जैसा आप देख रहे हैं इस तरह से इसको बिठा देना है। ये सील के ऊपर ये ऐसी काउंटर लगती है, ये काउंटर बिठा लेना है। ये देखिए ये काउंटर भी हमारी बैठ चुकी है। अभी ये ऊपर जो डस्ट सील आती है वो डस्ट सील बिठा देना है। ये नरम वाली डस्ट सील है, इसको डस्ट सील बैठ चुकी है हमारी। और पीछे ये ओरिंग आती है, इसकी जो काउंटर है ओरिंग के पीछे की वो अच्छी थी इसीलिए हमने उसको नहीं बदला है, ओरिंग बदल लिया, लेकिन ओरिंग बदल ही लेना है। ये देखिए ओरिंग हमने नया डाल दिया है। अभी इसका भी ये पीछे का जो पिस्टन आता है उसका भी ये देखिए अंदर से हमने यहाँ पे से एक ओरिंग निकाली थी, उसको भी बिठा लेंगे।
क्योंकि ये पूरा किट कंप्लीट ही आता है तो पूरा पूरा ही बदल लेना है। ये देखिए इस तरह से इसको दबा के थोड़ा अच्छे से बिठाना है। ये देखिए ओरिंग हमारी प्रॉपर बैठ चुकी है। अभी हम इसका ऊपर का ओरिंग डालेंगे पहले। ये देखिए मेन सील के नीचे यहाँ पे ये ओरिंग बैठता है और इसके ऊपर ये पीछे का मेन सील बैठता है। इसको भी ये थोड़ा टाइट रहता है तो इसको ये देखिए ये काउंटर से ही हमने इसको ऐसे बिठाया है, ऐसे बिठा सकते हैं। उसके बाद ये काउंटर निकाल लेना है यहाँ से। ये देखिए इस तरह से खोल के इसको निकाल लेना है। ये देखिए ये हमारी मेन सील भी बैठ चुकी है इस तरह से। उसके बाद ये बेल्ट भी लगा लेना है, इसका जो बेल्ट आता है। ये देखिए ये कंप्लीट हो चुका है। अभी हम इसको देखिए ऑयल लगा लेना है, ऑयल लगा के इसको फिट कर लेंगे। ये देखिए मैं आपको एक ही बता रहा हूँ क्योंकि दोनों सेम ही है, तो मैं आपको एक का ही बता रहा हूँ। इसी तरह से हमने सेम दोनों ही फिट किए हुए हैं। जय देखिए ये प्लेन वाला भाग जो रहता है वो अंदर की साइड जाएगा, जिधर ओरिंग बैठी है ये भाग अंदर की साइड जाएगा। वैसे भी आप बेल्ट के साइज से भी देख सकते हैं, बेल्ट पीछे रहेगा और मेन सील आगे रहेगी। इस तरह से भी बिठा सकते हैं। इसको बिठाते वक्त ये चीज़ें आपको याद रखना है। उसके बाद इसको अच्छे से टाइट कर लेना है। ये देखिए पाइप लगा के इसको दबा के अच्छे से टाइट करना है। ये देखिए इसको अच्छे से फिर टाइट कर लेना है। ये देखिए पाइप लगा के इसको हमने अच्छे से टाइट कर लिया है। उसके बाद अभी इस पर ऑयल लगा लेंगे। इसको ऑयल लगा के फिर इसका ट्यूब लगा के टाइट कर लेंगे। ये देखिए इस पर ऑयल लगा लेना है, ऑयल लगा ही लेना है, क्योंकि क्या होता है अगर ऑयल नहीं लगाएंगे तो ट्यूब डालते वक्त सील कट हो सकता है, इसीलिए ऑयल लगा लेना है तो ये आसानी से बैठ जाता है। ये देखिए ये इस तरह से अभी ये बैठ चुका है। आगे से देखिए थोड़ा चेकनट को पकड़ के रखना है और ट्यूब को घुमा लेना है। ये देखिए इजी बैठ गया है। ये देखिए थोड़ा बाकी रहा है, अभी इसको पाइप रेंच लगा के टाइट कर लेंगे। ये देखिए इसे पाइप रेंच से पकड़ के इसको टाइट कर लेना है। ये देखिए पूरा चिपक चुका है। ये देखिए टाइट हो चुका है। अभी इसको हम ऊपर लगा के भी एक हाथ मार के उसको फिर लॉक करेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको फिर अंदर ढकेल देना है। दोनों को हमने टाइट कर लिया है अच्छे से। ये देखिए दोनों रैम हमारे टाइट हो चुके हैं। अभी इनको हम ऊपर पलटी करके ऊपर लगा के फिट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको पलटी करके ले सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से अभी इसको हम लगा लेंगे इसका पिन। ये देखिए पीछे खींच लिया है अभी हमने इसको। इसको अंदर के साइड में भी पिन को बुशिंग, ये देखिए ये अंदर इसमें ये कॉलर लगी हुई रहती है, ये कॉलर लगा लेना है दोनों दोनों तरफ। कॉलर लगा के फिर पिन को ये देखिए पिन को ठोक लेना है। ये अब हमारी पिन भी बैठ चुकी है। अभी इसमें पहले ये देखिए, ये याद रखना है, पहले एक सिम्स बैठती है और उसके बाद ये लॉक लगता है। ये देखिए इस इस तरह से लॉक आता है इसमें। ये लॉक को यहाँ पे रख के इसको ऐसे हथौड़ी से ठोक के भी हम बिठा सकते हैं। ये देखिए ऐसे बैठ जाता है। ये देखिए हमारा लॉक बैठ चुका है इस तरह से। उसके बाद ये पाइप लगा के इसको टाइट कर लेना है। ये देखिए दूसरा पाइप, ओरिंग चेक कर लेना है उसकी पहले सही से है या नहीं। ओरिंग चेक करके फिर पाइप लगा लेना है और इस पाइप को टाइट कर लेना है। तो इसी तरह से ये देखिए अभी हमने इनको फिट कर लिया है और ये लॉक कर देना है यहाँ पे ताकि ये खुलना नहीं चाहिए। इसीलिए थोड़ा लॉक अगर हमने कर देते हैं तो ये खुलता नहीं है। तो चलो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपको मिले। तो चलो मिलते हैं दोस्तों।